सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों, आज हम रिसर्च के अंदर एक नया और इम्पोर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, positivism एंड Post positivism. इसके अंदर से काफ़ी क्वेश्चन आने की संभावना है, तो इस टॉपिक को आप ध्यान से देखना और पूरा देखना।
दोस्तों, हमने NTA Ugc Net दिसंबर 2019 एग्ज़ाम के लिए एक पेड व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है। इस ग्रुप में हम आपको दोस्तों सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करवाएंगे। इस ग्रुप में आपको हर रोज़ दो वीडियो मिलेगी। सुबह की जो वीडियो होगी वो थ्योरेटिकल होगी और शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताएंगे और उनका मॉक टेस्ट भी लेंगे। इस ग्रुप में आपको दोस्तों 10 यूनिट के पीडीएफ स्टडी नोट्स दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर यूनिट में मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन की पीडीएफ दी जाएगी। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं positivism की। इसको इंग्लिश में हम पॉजिटिविस्ट भी कहा जाता है और हिंदी में इसे प्रत्यक्षवाद कहा जाता है। इसको हम बहुत ही आसान भाषा में और विद एग्जाम्पल समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों देखिए, इसके अंदर क्या होता है कि let's start our brief discussion of philosophy of science with a simple destination between epistemology and methodology. अब देखिए, हमें positivism को समझने से पहले हमें समझना होगा कि एपिस्टेमोलॉजी क्या होता है और मेथडोलॉजी क्या होता है। अब एपिस्टेमोलॉजी क्या होता है? Is the philosophy of knowledge और how we come to know. यानी कि इसका मतलब ये होता है कि हम किसी भी नॉलेज को किस तरीके से ग्रहण करते हैं, उस किसी भी ज्ञान को हम किस तरीके से प्राप्त करते हैं, और इसे कहा क्या कहा जाता है? नॉलेज ऑफ नॉलेज भी कहा जाता है। इसमें से एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, what what we say knowledge of knowledge, तो उसका क्या आएगा? एपिस्टेमोलॉजी आएगा। यानी कि ज्ञान का ज्ञान प्राप्त करना क्या कहलाता है? एपिस्टेमोलॉजी कहलाता है। अब देखिए, मेथडोलॉजी में और एपिस्टेमोलॉजी में क्या फ़र्क है। अब हम मेथडोलॉजी की बात करते हैं। Methodology is also concerned with how we come to know, but it is much more practical in nature. अब देखिए, मेथडोलॉजी के अंदर भी हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि कोई काम किस तरीके से होता है, लेकिन इसके अंदर क्या है दोस्तों, इसके अंदर हम थोड़ा प्रैक्टिकली और थोड़ा एडवांस तरीके से समझने की कोशिश करते हैं हर चीज़ को। अब देखिए, इसके अंदर हम दोनों में एक एग्जाम्पल लेने की कोशिश करते हैं उसको आपको, जिससे आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। अब हम मान के चलते हैं कि हम खाना बनाना सीख रहे हैं, सब्ज़ी बनाना सीख रहे हैं। एक बंदा है, हमें बता रहा है कि पहले आपको सब्ज़ी काटनी चाहिए और फिर उसके अंदर पानी डालना चाहिए, मिर्च डालनी चाहिए, ये डालनी चाहिए। यानी कि एक बंदा जो हमें थ्योरेटिकली समझा रहा है और थ्योरेटिकली हम समझ रहे हैं, उसको देख के समझ रहे हैं, तो वो क्या होगी, एपिस्टेमोलॉजी हो गया। और जब हम मैथडोलॉजी यानी कि जब हम उस चीज़ को अपने हाथों से प्रैक्टिकली करने की कोशिश करते हैं, सब्ज़ी बना के देखते हैं, उसमें गलती होती है, काफ़ी गलती होती है, तब जाके हमें सब्ज़ी बनानी आती है, तो वो क्या होगी दोस्तों, मैथडोलॉजी हो गई। ठीक है, तो मेरे को उम्मीद है कि आप यहाँ से बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। अब हम आगे बात करते हैं कि positivism क्या होता है। देखिए, information derive from sensory experience through reason logical form of exclusive source of all certain knowledge. अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, ये इंग्लिश में लिखा हुआ मैं आपको हिंदी में समझाने की कोशिश करता हूँ कि जब हम अपने सेंस यानी कि अपनी नॉलेज के द्वारा, अपने एक्सपीरियंस के द्वारा, अपने लॉजिक के द्वारा किसी चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं, वैज्ञानिक रूप से समझने की कोशिश करते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, positivism कहते हैं दोस्तों। ठीक है, अब यहाँ पे एक और एग्जांपल मैं आपको लेके दिखा रहा हूँ जिससे आपको बिल्कुल क्लियर कट समझ में हो जाएगा कि positivism क्या होता है। अब देखिए, पहले क्या होता था कि लोग अंधविश्वास पे बहुत जल्दी विश्वास कर लेते थे। देखिए, हम एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि किसी खेत के अंदर एक हनुमान की मूर्ति निकली, ठीक है, तो उस पर जहाँ वहाँ के आसपास के लोग थे, गांव के लोग थे, उन्होंने बहुत विश्वास किया, भाई भगवान की मूर्ति निकल गई, वो पूजा अर्चना करने लगे, ऐसे वैसे वो अंधभक्ति में पड़ गए। उन्होंने आँख मिच के उस पर विश्वास कर लिया, भाई भगवान की मूर्ति निकली, ये तो बहुत अच्छा है और ये भूमि तो बहुत अच्छी है, ऐसे वैसे उन्होंने बगैर कुछ सोचे समझे उस पर विश्वास कर लिया। लेकिन अब आप अब बात आती है positivism की आती है। positivism में कुछ लोग वहाँ पे आए, उन्होंने कहा भाई ऐसे कैसे निकल गई, ऐसे तो हो ही नहीं सकता, हम इसे वैज्ञानिक तरीके से देखेंगे, हम अपने लॉजिक लगा के देखेंगे कि भाई ये जो मूर्ति है धरती में से कैसे निकल गई। उन्होंने अपना ज्ञान लगाया तो उन्होंने देखा कि उस जो मूर्ति थी, मूर्ति के नीचे चने रखे हुए थे, चने की एक थैली रखी हुई थी और वो थैली क्या थी दोस्तों, जब वो उसको नमी मिलने लगी तो वो जो चने हैं वो फूलने लगे। फूलने से क्या हुआ, वो जो मूर्ति रखी हुई थी वो ऊपर ऊपर की ओर उठने लगी, ऊपर की ओर उठने लगी तो मतलब वो प्रकट होती हुई नज़र आई। तो ये जो सारा था एक व्यक्ति ने किया हुआ था, एक पाखंडी व्यक्ति ने लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये चीज़ की हुई थी। तो जो तीन चार लोग आए उन्होंने वैज्ञानिक तरीके से समझने की कोशिश की कि ये चीज़ हुई तो क्यों हुई, किस तरीके से हुई।
उसके अंदर क्या है कि दोस्तों उन्होंने अपना एक्सपीरियंस लगाया, रीज़न लगाया, लॉजिक लगाया, तब जाके उन्होंने किसी चीज़ को समझने की कोशिश की, तो उसे हम क्या कहते हैं, positivism कहते हैं। और positivism से पहले क्या होता था, लोग अंधविश्वास ज़्यादा करते थे, कहीं सुनी सुनाई बातों पे ज़्यादा विश्वास करते थे। तो मेरे को लगता है दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और भी इसके अंदर काफ़ी तरह की बातें हैं जैसे हम समझने की कोशिश करते हैं। अब सबसे पहली बात जो क्वेश्चन पेपर में पूछी जाती है कि अब positivism की धारणा किसने दी थी, तो वो नाम आएगा दोस्तों अगस्ट कॉमेट ने दी थी। और यहाँ से आप पढ़ सकते हैं कि समाजशास्त्र सामाजिक प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन करता है, जिन्होंने यह महसूस किया कि जिस प्रकार प्राकृतिक विज्ञान में वैज्ञानिक प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता, उसी प्रकार समाजशास्त्र में भी वैज्ञानिक पद्धति के द्वारा सामाजिक घटनाओं का अध्ययन किया जाता है। अब ये देखिए, इसने यही बात कही है कि जिस तरीके से हम विज्ञान विज्ञान के अंदर वैज्ञानिक एक्सपेरिमेंट कर करके किसी चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं, उसी तरीके से समाज के अंदर हम सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करके उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे आप आसानी से पढ़ सकते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई है। और इन्होंने 1830 और 1842 के बीच में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पुस्तक लिखी थी और इस पुस्तक में उन्होंने सोशियोलॉजी शब्द का यूज़ किया था। ये क्वेश्चन भी आ सकता है दोस्तों कि सोशियोलॉजी शब्द का यूज़ किसने किया था। और इसके अंदर क्या था, समाजशास्त्र की परिभाषा देते हुए उसे सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन का एक अमूर्त सैद्धांतिक विज्ञान कहा जाता है। अब देखिए इसके अंदर इन्होंने क्या कहा था, इस पुस्तक में इन्होंने तीन स्तर की बात की थी, तीन स्टेज की बात की थी। सबसे पहला जो स्टेज था उसके अंदर धार्मिक स्तर की बात की थी। धार्मिक स्तर पे तो आप सभी को पता है दोस्तों कि जो लोग धार्मिक हो जाता है वो बिल्कुल बिना सोचे समझे उस चीज़ पे विश्वास कर लेता है, ठीक है। और उसके बाद आता है दोस्तों तात्विक स्तर होता है। तात्विक स्तर में क्या होता है कि उसे अमूर्त चीज़ के ऊपर जो उसके सामने नहीं है उसके ऊपर वो विश्वास करने लग जाता है। कॉमेंट के अनुसार दूसरी अवस्था है तात्विक सोच की। इस स्थिति में व्यक्ति एक अदृश्य तथा निराकार शक्ति के अस्तित्व को महसूस करता है, यानी कि अपने ख्यालों में खोए रहना या फिर अपने आप से किसी चीज़ को मान लेना, यानी कि जिसका कोई अस्तित्व नहीं है उसके अंदर खो जाना, वो कहलाता है तात्विक स्तर कहलाता है। और तीसरी जो चीज़ आती है दोस्तों वो है हमारे पास वैज्ञानिक स्तर। और वैज्ञानिक स्तर में क्या होता है दोस्तों, जो भी चीज़ होती है वो वैज्ञानिक रूप से आइडेंटिफाई करी की जाती है, उसे जांचा जाता है, परखा जाता है, सोचा समझा जाता है, तभी जाके कोई निर्णय लिया जाता है और तभी किसी चीज़ को माना जाता है। तो ये तीन चीज़ें होती है। धार्मिक स्तर पे जो हमारे देवी देवता देवी देवता थे उन पे ज़्यादा विश्वास किया जाता था। और दोस्तों अगर आपको कोई भी चीज़ इनमें से समझ में ना आए तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए।
अब देखिए आगे बात करते हैं दोस्तों हम उत्तर प्रत्यक्षवाद यानी कि Post- positivism की। अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, a post positivist theory also include empirical indicator to connect the theory to observe phenomena. अब देखिए इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, अ, हमने पढ़ा था कि positivism, positivism के अंदर क्या होता है कि हम किसी भी चीज़ को वैज्ञानिक तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन Post- positivism के अंदर क्या होता है, हम वैज्ञानिक प्लस हमारा जो ट्रेडिशनल तरीका है, जो हमारे सोचने समझने की जो हमारी अवधारणाएं बनी हुई है, उन, उनको भी हम साथ में लेके चलते हैं। उन दोनों को साथ में लेके जो चलते हैं तो उसे हम कहते हैं Post- positivism. यानी कि हम उसे एक किस्म से ये कह सकते हैं, हम इसके अंदर वैज्ञानिक तरीका भी यूज़ करते हैं प्लस में अंधविश्वास का जो तरीका है वो भी यूज़ करते हैं। ठीक है, यानी कि ये दोनों जो चीज़ें यूज़ करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, Post- positivism कहते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या है, उत्तर प्रत्यक्षवाद सिद्धांतों को वैज्ञानिक या सामाजिक विज्ञान होने का प्रयास नहीं करता, बल्कि वे मामलों की गहराई से विश्लेषण करने की कोशिश करता है ताकि यह तय किया जा सके कि घटना के पीछे क्या कारण है। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि हम वैज्ञानिक प्लस और हमारा जो ट्रेडिशनल तरीका, उन दोनों तरीका का तरीकों का यूज़ करके हम किसी भी चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं कि ये कैसे हुआ है। अब देखिए, अब आपको मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त एग्जाम्पल देने वाला हूँ जिससे आप बिल्कुल कहानी समझ जाएंगे। अब देखिए ये एक मरीज़ है, <clears throat> ये डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टरों ने, सभी डॉक्टरों ने कह दिया भाई तू ठीक नहीं हो सकता, तेरी जो बीमारी है वो बहुत बड़ी है। ये दस हॉस्पिटल में गया, बड़े-बड़े सभी हॉस्पिटल वालों ने इसको कहा भाई तू ठीक नहीं हो सकता। ठीक है, तो इस वजह से क्या हुआ, इस बंदे का जो मोरल है यानी कि उसका विश्वास है वो बहुत कम हो गया। ठीक है, उसे खुद अपने आप लगने लग गया कि नहीं यार मैं ठीक नहीं हो सकता, मैं ठीक नहीं हो सकता। सभी ने उसका जो मोरल है वो डाउन कर दिया था। अब उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, उसके बाद किसी ने इस इंसान को कहा भाई तू ना उस बाबा के पास जा, ठीक है, इस बाबा के पास जा, इस बाबा के पास जाने से तू बिल्कुल सही हो जाएगा, ये मेरा विश्वास है। उस बाबा के पास जाने से आज तक हज़ारों लोग ठीक हो चुके हैं। तो इस बंदे ने क्या किया दोस्तों, इस बाबा के ऊपर विश्वास कर लिया और अब इस बाबा ने कहा कि तू ठीक हो जाएगा। कौन कहता कि तू ठीक नहीं होगा, मैं कहता हूँ तू ठीक होगा और होगा तो अपने पैरों पे चलेगा, तो सब कुछ करेगा, तू ठीक होगा। इस बाबा ने इस इंसान को पूरा विश्वास दिलाया कि तू ठीक हो जाएगा और बहुत ही जल्द ठीक होगा। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें योगा करनी है, तुम्हें पूजा करनी है, तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो करना है, यानी कि दो चार चीज़ें इन्होंने इसको बताई और कुछ चीज़, कुछ मेडिसिन भी खाने को दी बाबा ने। अब क्या हुआ दोस्तों, अब इस इंसान के अंदर आत्मविश्वास आ गया, इसके अंदर दोबारा से, अ, वो विश्वास जग गया कि हाँ मैं ठीक हो सकता हूँ, हाँ मैं ठीक हो सकता हूँ। फिर क्या हुआ दोस्तों, एक साल के बाद ये इंसान बिल्कुल सही हो गया। अब देखिए यहाँ पे समझने की बात ये है कि क्या यहाँ पे अंधविश्वास था, नहीं, यहाँ पे अंधविश्वास नहीं था। यहाँ पे इस बाबा ने इस इंसान का जो मॉरल था वो ऊंचा बढ़ा दिया, इसका विश्वास था वो दोबारा से क्रिएट कर दिया कि हाँ मैं ठीक हो सकता हूँ। और लेकिन यहाँ पे जो एक वैज्ञानिक थे, एक डॉक्टर थे, उन्होंने साइंटिफिक तरीके से कह दिया था भाई तू ठीक नहीं हो सकता, ठीक है, इन्होंने इसका मॉरल डाउन कर दिया। लेकिन यहाँ पे एक अंधविश्वास में आके हम एक किस्म से कह सकते हैं कि अंधविश्वास में आ गया था, लेकिन दूसरे तरीके से इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो अंधविश्वास ज़रूर था, लेकिन इस अंधविश्वास ने इसके अंदर दोबारा से जीने की इच्छा जागृत कर दी। तो इसके अंदर क्या हुआ दोस्तों, हमने वैज्ञानिक यानी कि इस बाबा ने इसको कुछ दवाई भी खाने को दी, योगा भी करने को दी, और प्लस में अंधविश्वास भी कह सकते हैं कि इन्होंने कह दिया कि आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे, बिल्कुल ठीक हो जाओगे, एक इसके अंदर विश्वास जगा दिया। तो ये क्या हुआ दोस्तों, इस ये जो तरीका होता है इसे हम कहते हैं Post- positivism कहते हैं, जिसके अंदर हम दोनों तरीके से सोचने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Post- positivism, और यहाँ पे हिंदी में भी हमने लिखा हुआ है। अब देखिए, उत्तर प्रत्यक्षवाद में प्रत्यक्षवाद के साथ साथ अपने अनुभवों को मिलाकर किसी घटना का परीक्षण किया जाता है। इसके अनुसार सभी अवलोकन अस्थिर है और सभी सिद्धांत पुनः प्रयोजित है। अब देखिए इसके अंदर क्या कहा है कि इसने कहा है कि इसके अनुसार सभी अव-, अवलोकन अस्थिर है, यानी कि सभी अवलोकन यानी कि जो चीज़ें निकल के आई है वो अस्थिर है, वो बिल्कुल स्थिर नहीं है। ज-, जैसा कि डॉक्टरों ने कह दिया भाई तू ठीक नहीं हो सकता, तो इसका मतलब ये नहीं है कि तू ठीक हो ही नहीं सकता, यानी कि इनकी बात बिल्कुल अस्थिर है, यानी यानी कि डॉक्टरों की जो बात है वो गलत भी हो सकती है। ठीक है, समझ गए दोस्तों आप। तो इस तरीके से ये होता है positivism और Post- positivism. और फिर भी अगर आपको कोई भी बात समझ में ना आई है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछ सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को बनाने के लिए हमने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, तो प्लीज़ इस वीडियो पे कम से कम हमारे 50 लाइक ज़रूर आने चाहिए, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.